नमस्कार दोस्तूं मैं डोक्टर आवज चौधरी दोस्तूं आज के वीडियो में हम लोग एक बहुत ही कॉमन प्रोब्लिम के बारें बात करेंगे जिसे बहुत से लोग परेसान रहते हैं और उनको काफी लंबे समय तक जो ये विमारी परेसान कर सकती है आज के वीडियो हम लोग बात करने वाले a5s1 जो आपका होता है इसपाइन के अंदर अगर a5as1 के अंदर या ने उटे तक भी जा सकता है और यह पेन कही वार एक पेर में होता है और इसका रूट को जो भी हम बात कर रहे थे वह होता है एल फाइव एस वन जो डिसक है वहार की प्रॉबल्म तो उस वीडियो के नदर हम उसी के बारे में बात करने हमाले दोस्तों इस टोपिक को समझने के लिए बहुत ही सोट के अंदर में पहले आपको एक थोड़ा से बैसिक आइडिया देना चाहूंगा इस पाइन और आपका इसके अंदर बैसिकली बीमारी होता क्या देखिए हम जानते हैं कि हम सब के अंदर सरीर के अंदर पीछे की त के स देखिए थो नीचे वहां तक यह जाता है और basically क्या होता है जो हमारी spine होता है यह collective word है इसके अंदर बहुत सारी vertebrae होती है यह क्या होता है यह columns होते हैं आप से map के अंदर देख पाइंगे मैं फिक लगा देतों उसके अंदर आप देख पाएंगे कि बहुत सारे एक के उपर दूसरा कोलम रखावा है तो इस तरह की कोलम और बहुत सारी वर्टीब्रे होती है और इस वर्टीब्रे के अंदर दोस्तों बीच के अंदर जो है इसके बीच से आप पिक्चर में देख पाएंगे कि वहां एक डिस्क भी लगी हुई है इसका भी अपना रोल है उसका हम आगे बात करते हैं दोस्तों यह जो वर्टीबरा होती है यह काफी सारी वर्टीबरा होती है और इसकी जो लोकेशन होती है हमारी बॉड़ी में उसके अकोर्डिंग वर्टीबर है इसके नीचे आप देख पा रहे है थोरेसिक वर्टीबरे टी वन टू टी ट्वैल उसके नीचे लंबर है एल वन टू एल फाइब उसके सबसे नीचे है वो सैक्रल है एस वन टू एस फाइब और दोस्तों सबसे नीचे हमारी होती है टेल बॉन जिसकों कोसि मतलब वर्टीब्रा आप कह सकते हुए चारों तरफ से आपको दीख रहा है लेकिन बीद से जो है उसमें खाली जगे है होल है और जिसमें थ्रू आउट जो होल है उस होल के अंदर से आपकी स्पाइनल कोड जो है नीचे तक पास हो रही है तो अब यह स्पाइनल कोड का क्या रोल होता है कि स्पाइनल कोड बैसिकली क्या करती है कि यह हमारे ब्रेन को हमारे बोडी के सारे ओर्गन से कनेक्ट करती है और जो नर्वस सिस्टम जो नर्वस का जो मेसेज होता है वो स्पाइनल कोड के तरू पास होता है यानि आप कह सकते हैं कि हमारी जो ब्रेन होता है बॉर्डी के हर और्गन को जो मेसेज होता है वो इस्पाइनल uses होता है और वापिस और relationships को मेसेज आता है वह भी मेसेज आता है वह इसे वाई से वर्षलिए चलता है दोस्तुआ इसी तरह सीरे से आपकी वेर्टिबर होता उसके बीच महांने बात की डिस्क होती है और यह होत absorber काम करती है spine को stable रखती है और ये moment में भी help करती है यानि एक vertebra से दूसरी vertebra बीच में जो आपका ये disc लगी हुए ये age body का soak absorber है और उसी के बीच से जो spinal code है वो भी वहीं से जा रही है यानि body के अंदर किसी भी की trauma हो कोई भी तरह का injury है आप दोड़ रहें भाग रहें तो उन सब के अंदर ये जो disc है इसका important role है और ये disc है ये protection spinal code को भी दे रही है और आपकी vertebra को भी दे रही है दोस्तों अब किसे भी कारण से है ये जो disc का इतना important function हमने बात की अगर इस disc के अंदर आपके सबसे उपर की disc हमने बात की कि cervical spine जो vertebra थी वहाँ से लेकि लास्ट में सेकरल तके reason में अगर कहीं भी दो vertebra के बीच की जो disc है अगर उस disc में माली जए disc location हो जाए वो disc अपनी जगे से थोड़ा हट जाए वो थोड़ा से बाहर आ जाए तो आप समझ सकते हैं कि अंदर जो उसके अंदर जो spinal code थी जो nervous system को पुरा control करती है उस nervous system के उपर जो nerves अंदर जा रही है उन पे भी एक pressure create होगा क्योंकि disc अपनी जगे से हट गई तो उस पे खिंचा भी या pressure create करेगी तो उसके according ली आपकी body के अंदर जगें जगें आपको pain, discomfort या symptoms देखने को मिल सकते है अगर कुछ इसी तरह का आपका जैसा मैं वापिस पिक लगाता हूँ जो हमने बाद की L5 और S1 junction जहां पर की आपका जो number और sacral का joint या नहीं number का जो last vertebra है जिसको हम L5 कहते है और sacral का जो first vertebra है जिसको हम S1 कहते है जिसको हम Lumbosacral joint भी कहते है अगर यहाँ पर दोस्तों disc prolapse हो जाए disc अपनी जगे सहट जाए कोई trauma, injury या कोई भी दूसरे कारण से तो उसको हम L5 S1 disc prolapse कहते है दोस्तों अगर L5 S1 disc prolapse हो जाए तो आपकी बोडी में naturally जो वहाँ से जो spinal code जा रही थी जो nervous system था, जो nerve जा रही है तो वो compress होने लगेगी जिसको आपको डोक साब रूटीन में कहते हैं आपकी nerve जो compress होगी है, आपकी नस दबने लगे है तो उससे related आपको बोडी में कुछ symptoms भी देखने को मिलेंगे अब ये symptoms किस तरह कोँगे, उसको भी हम स्वाट में थोड़ा बात कर लेते हैं दोस्तों सबसे पहली बात इसकी आप location जाते हैं कि आपकी कमर में नीचे lower back part में होती है इसकी location L5 S1 की तो naturally उसी area उसे नीचे के body parts में आपको symptoms देखने को मिलेंगे आपको जैसे आपका जो lower back कमर का जो नीचले वाला हिस्सा है वहाँ पर आपके pain फील करेंगे यानि आपको दर्ड महसूस होगा, आपको stiffness फील होगी आपको एक जगड़न, accuracy महसूस होगी आप अपने आपको comfortable नीफील करेंगे इस तरह का आपको pain में symptoms देखने को मिलेंगे दोस्तों इसी तरह से आपके जो होता है ये नीचे पेरों में भी आपको symptoms देखने को मिलेगा ये symptoms आपके कोई एक पेर में हो सकते हैं ने हम आपो किया देखने को मिल सकता है उर यह सिंप्टम्स कर दो रहे कम आपको जा रहा है पुछ और जा रहा है आपके थाइस में पेंच जा रहा है नीचे पेर नीचे डर जा रहा है और के बिल्कूल nervous की compress हो रही तो नमनेz, tingling इस तरह का pan feel कर सकते हैं किवारी पेंज होता है bit comes constant Schutting pain होता है यह प्रोया खोल पीजू गाल is ना जादा चैनल हो सकता है कि उसके करण आपको इतना सीवियर पेन हो कि आपको बेड रेस्ट भी जो है सजेस्ट की जा सकती है कि इस बार इन सब के साथ में आपके पेरू में जो है इतनी ज़्यादा वीकनेस आ सकती है कि आपको चलना भी मुस्किल हो सकता और एक तरह साथ पैरालाइसिस आपने आपको फील कर सकते हैं यह हमने सिंटम्स की बात कर लिए दोस्तों जब आप अपने डुक साब के पास जाते हैं एकसर तो आपके डुक साब इसके लिए क्या टेस्स करवाते हैं अब इसके ट्रीटमेंट की बात करें देखिए जिन लोगों की प्रॉब्लम है वो समझ जाएंगे कि अब मैं जो है यह ट्रीक्मेंट जो है किस तरह से उनके लिए इफेक्टी होने वाला है दोस्तों अच्छी बात है कि होमियोपेटिक अंदर बहुत अच्छी ची मैडिसन्स आती है जिनको अगर आप लेते हैं तो बहुत तेजी से हैं और आपको बहुत अच्छा फाइदा देखने को मिलता है इनफेक्ट मैंने मेरी क्लिनिक पे भी बहुत से ऐसे पैसे हैं जो बिलकुल बेड रिडन थे यानि जो बिलकुल बिस्तर पे थे जो उट बेड भी नहीं सकते थे और जिनको सरजरी तक रिकमेंट की हुई थी लेकिन अगर उन्होंने टाइम ली प्रॉपरली अपना इनफे डुक साब से भी मिलें उन्होंने जो भी आपको इस्टरक्शन दी हैं जो भी गाइडेंस दी हैं उसको भी आपको बिलकुल फोलो करना है दूसरी बात इसमें आपको रेस्ट करनी चाहिए आप जितना रेस्ट करते हैं आपकी रीकोवरी उतनी अच्छी होती है मेडिया चड़ने से बसना चाहिए आपको ट्रेवल करने से बसना चाहिए मतलब आप जितना रेस्ट करेंगे उतना यह आपके लिए ठीक रहेगा दोस्तों उसके बात के अंदर है अगर आपको कोई तरी की फीजियो तरीपी अक्सराइस बता रखी है उसको भी बिलकुल आपको फोलो करना चाहिए अब हम बात करते हैं होमियोपेटिक ट्रीटमेट की देखिए होमियोपेटिक अंदर बहुत यची-ची मैडिसन साची है जैसे मैं आपको भी बताया और मेरा क्लिनिकल एक्सपिरियंस भी है कि जिन्होंने मैडिसन ली उनको बहुत यच्छा फा आप देखा ऐसे के टार आनीका एक बहुत अची मैडिशन है और को ट्वहनडेट्टों प्वंडे पोटेंसी में यूच किया जा सकता है और को ट्वहनडेट्ट villains in नमे तीनवार शुभे दोपे शाम तीनवार दे सकते हैं दो सुन्ग नेक्स हमारी मेडिसन जो मैने देख कर सकते हैं दोस्तों नेक्स मेडिसन जो ज्यादा तर केस में और अच्छे रिजल्स देती है है वह केलकेरिया फ्लोर ये एक बायो कैमिक है और इसको six एक्स पोटेंशी में आप यूज कर सकते हैं इसकी चार चार टेबलेट आप दिन में तीन वार इसी तरह मैंने देखा बहुत अच्छे रिजल्स देती है और हालंकि आप जानते हैं इस कलवा और बहुत सी मेडिसन्स आती है जो एस पर नीड एस पर सिंटम्स आपके डोक्टर सापके लिए सजेस्ट कर सकते हैं लेकिन हाँ इस वीडियो के तुरू में आपको एक मेसेज और स्कूल भी नहीं घब रहें अपने डोक्टर की टच में रहें आप अपना जो बेसिक लाइफ स्टाइल है उसमें भी थोड़ा सा ध्यान रखें और होमेपेटिक ट्रीटमेंट लेंगे तो डैफिनेटली आपको बहुत अच्छा फायद होगा दोस्तों इसी तरह से आप उ